नमस्कार सनमार्ग लाइब में आपको स्वागत है आपके साथ मैं हूँ रेखा मिस्ट और इस वक्त हमारे साथ सिम्देगा विधायक विमला प्रधान जी है विमला जी आप हमें बताईए सक्खी मंडल ये जो कारिक्रम का योजन किया गया था इसका क्या उद्देश्टे थ सारे जगा प्रचार प्रशार भी कर रही है उसके साथ ही सक्खी मंडल को अनेग जगा जेसल पीएस हुआ जोहार योजनाओं के तहत में प्रसिक्षन देकर उन्हें आर्थिक लाग पुहुचाने का सरकार ने जो नीरने लिया है उससे उन्हें आर्थिक उनत्ती हो रही है महिला ससक्तिकरण के बाद सभी लोग करते हैं लेकिन महिला ससक्तिकरण का असली उधारान अगर किसी पार्टी में देखने को मिलता है तो वो भाजपा है चाहें केंद्र हो या राजे हो हर जगह महिलाएं जो है अच्छे अच्छे पत पर विराजबान है तो इसे कितनी बड़ी उपलब्धिता महिलाओं के लिए आप मानती हैं देखे महिलाएं मतलब नेतरित्व शंता उनमें है जिस तरह से भारतिय जनता पार्टी अपनी महिलाओं को आगे बढ़ा रही है विधायक को रूप में या पंचायत प्रतिनिदी के रूप में सांसद के रूप में बहुत जगह हमारी सांसद मिनिस्टर भी है और इस तरह देश और राज की महत्वपून सरकार के पदों में हैं जिम्यदारियों को निभारी है उससे आने वाली पीड़ी ये सबक सिखेगी कहने का मतलब वो उसको फोलो करेगी और आगे बढ़ेगी देखे राजनीतिक छेतर में भी आना बहुत जोरी है क्योंकि पड़ी लिखी म करते हैं जी पास अच्छा पद नहीं है तो हमें हम लोग तो राजनीति के साथ में समाच से वी ही ज़ accus है तो महिचन का आगे बढ़ाने के लिए हम लोग बहुत तरह की बातें चाहे हो सामाजी की की भी ठ्लूक हों साइग्चिनिकों जा पार्जन का चेतर हम लोग तो हमारा फेल हो गया इसको लेकर के विपक्ष जो है प्रधान मंदिर लेंद्र आड मोदी जी जी डिए दृमीद के साइंटिस्ट के उपर तो किसे इसे आप किस तरीके से देखती और ग्विपक्षरश गla आज उससे संपर्क हो गया है इसरोबालों का और जो वहाँ पर जो अपना जो बिक्रम जो लेडर के यह से हाँ वहाँ पहुचा हुआ है उससे संपर्क हो गया है और इसलिए हम उस मिशन को फेल नहीं बोलते हैं हम उसको फिर आगे बढ़ाने के लिए सरकार भी मदद करी कि बैग्यानिकों का भी मनोबल। काफी मूचा है और भारत की एक-एक जनता हम बैग्यानिकों के साथ में आने वाले समय में हम और अच्छा करेंगे। तो धन्यवाद में हमसे बात करने के लिए तो ये थी हमाई साथ विम्ला पधान जी जिन से हमने बात की और उन्होंने साफ तोर पर कहा कि भाजपा है कैसी पार्टी है जो बेसिकली महिलाओं पर फोकस करती है महिलाओं के विकास की बात करती है सहीयोगी दिनेश के साथ